Hello students, welcome to Xpress Study. आज हम करेंगे एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर 4। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लग रही तो प्लीज प्लीज वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। स्टार्ट करते हैं question number 4। The angle of elevation of the top of a tower from a point on the ground which is 30 meter away from the foot of the tower is 30 degree. Find the height of the tower. The angle of elevation of the top of tower from the foot, from a point on the ground, ground से point हमारा which is 30 meter away from the foot, हमारे पास ground से यहाँ पर कितना distance given है 30 मीटर। देखो बच्चों, which is 30 meter away from the foot of tower. Tower के फुट से जो डिस्टेंस है वो कितना है 30 metre. Find the height of the tower. Height हमेशा क्या होती है ये, तो हमने क्या करनी है, हाइट को क्या करना है फाइंड आउट। क्लियर। तो हमारे पास क्या है, A be the tower of the height h metre and distance 30 metre from the foot of the tower. Clear. तो ट्रायंगल ABC में हम क्या करेंगे, तो हमारे पास कितना हमें फाइंड आउट करना है, AB find out करना है। नीचे हमारे पास क्या है CA, यहाँ पर हम लिख सकते हैं BA upon में CA लिख सकते हो, AB upon में CA। कितना हमारे पास AB के हमारे पास परपेंडिकुलर, ये क्या हमारे पास बेस। पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, आपने याद रखना है, ये तो बहुत इजी याद हो जाता है। साइन कोस टेंजेंट। क्लियर। ये क्वेश्चन करने से पहले आपने लिख लेना हमारे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस क्या है हमारे पास टेंजेंट, और ग्राउंड के साथ एंगल कितने डिग्री है 30 डिग्री, तो टेंजेंट 30 डिग्री। क्लियर है बच्चों। AB हमारा हमने फाइंड आउट करना है, HC हमारे पास कितना है 30, टेंजेंट अपॉन टेंजेंट 30 डिग्री की वैल्यू कितनी है हमारे पास 1/√3, कितनी है 1/√3। क्लियर है बच्चों। यहाँ पर 30 डिवाइड में है, इक्वल की इस साइड मल्टीप्लाई में कितना आ गया 30 अपॉन में √3, 30 अपॉन में √3। तो हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, रैशनलाइजिंग कैसे करेंगे, √3 √3 divide by √3। Clear. यहाँ पर कितना आ गया 30 √3, √3 को √3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 3 कैंसिल करेंगे कितना आ गया 10√3 मीटर। हमारे पास क्या आ गया हाइट, हाइट हमारे पास क्या आ गया बच्चों 10√3 मीटर। क्लियर? दोबारा रिपीट करते हैं। हमारे पास फुट से डिस्टेंस कितना था टावर का 30 मीटर। हमने हाइट फाइंड आउट करनी है, बिल्कुल वेरी सिंपल क्वेश्चन। ए हम ट्रायंगल ABC ली, AB upon में CE, perpendicular upon में बेस, टेंजेंट 30 की वैल्यू, H हमने AB find out करना है अपॉन में 30 और टेंजेंट 30 की वैल्यू 1/√3, मल्टीप्लाई किया या क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी आप कर सकते हो। 30 अपॉन में √3, रैशनलाइजिंग किया, रैशनलाइजिंग में अगर सिंगल टर्म है मल्टीप्लाई डालो इसको as it is, 30√3, 30√3 as it is, √3 को √3 से करेंगे कितना आएगा 3, 3 को 30 से कैंसिल आउट किया तो कितना आ गया 10√3 मीटर।